Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पर। तो आज के लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary, उनके स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील हम सबकी चहेती नाज़िया इलाही खान जी, जो कि अपने दमदार और बेबाक अंदाज के लिए जानी जाती हैं। और ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत पे। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं, फिर अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
और मोदी 3.0 में जो पॉलिसीज बनाने जा रहे हैं इंडिया इंटरनेशनली, खास तौर पे अपने नेबर कंट्रीज को लेके, उसके ऊपर बात करेंगे। नाजिया जी अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप?
नमस्कार, वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय हिंद, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह अलैहि वबरकातुहू।
नाजिया जी सबसे पहले तो बात करेंगे, ये थोड़ा सा एक्सप्लेन करिएगा मोदी 3.0, थोड़ा इसको एक्सप्लेन करिएगा। मतलब दूसरी टर्म जब आई तब तो मोदी 2.0 तो नहीं कहा जा रहा था, इस दफा 3.0 क्या तीसरी बड़ी इकॉनमी बनने जा रहे हैं इस वजह से, या फिर कोई और रीजन है?
नहीं नहीं, ये बात तो बिल्कुल सत्य है कि हम तीसरी बड़ी इकोनॉमी बनने बनने के लिए जा रहे हैं और डिफेंस भी हमारा बहुत आगे है। और मैं बड़ी जिम्मेदारी से शोएब आपको कह सकती हूँ कि तीसरी के बाद दूसरा इसी टर्म में हो जाएगा। हम दूसरी बड़ी इकोनॉमी भी इसी टर्म में कर लेंगे, इसी पांच साल में कर लेंगे।
लेकिन नाजिया जी ये ये जाहिर बात है, जो रिकॉर्डिंग होती है, अपलोड होती है, ये सारी चीजें रिकॉर्ड में रहती हैं। मतलब तीसरी, मुझे देखें, मैं भी चाहूं तो मैं कहूँ हाँ हाँ बन सकते हैं, दूसरी बन सकते हैं, दूसरी क्या पहली भी बन सकते हैं, लेकिन मैं अपनी ओपिनियन ये देता चलूं कि मुझे मुश्किल लगता है। अल्लाह करे, मतलब जो मेहनत करेगा, जो काम करेंगे वो आगे जाएंगे, कि मुझे तो ऐसा लगता है कि तीसरी इकॉनमी बनना भी बन जाएंगे, लेकिन इस जिस टाइम में वो कह रहे हैं कि एक दो साल या दो तीन साल में, मुझे तो ये मुश्किल लग रहा है। आप कह रहे हैं दूसरी बड़ी बन जाएंगे।
शोएब, हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं और हम जिस मुद्दे को लेकर के काम कर रहे हैं, जिस विकसित भारत का ऐलान हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी ने किया है, जी ट्वेंटी की मीटिंग में जिस हिसाब से आईमैक कॉरिडोर पर जो प्रस्ताव रखे गए हैं, जिस हिसाब से हमारे ट्रेड के रिलेशन और और बायलैटरल रिलेशंस रिलेशनशिप है, उसको मद्देनजर रखते हुए और भारत के सभी प्रोजेक्ट को देखते हुए आप कहें कि क्या तीसरी बड़ी इकोनॉमी बनना हमारे लिए बहुत कठिन है क्या?
नहीं, ती, मुश्किल नहीं है, लेकिन आ, कुछ आपके पॉलिटिशियन ये कहते नजर आ रहे थे कुछ ही सा, कुछ ही महीनों में, कुछ सालों में हम तीसरी बड़ी इकॉनमी बन जाएंगे।
नहीं।
मेरे ख्याल से
तो मैं आपको मैं आपको फिर से कह रही हूँ कि मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रही हूँ कि भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी के नेतृत्व में ये देश पांचवी बड़ी इकोनॉमी में काउंट हुआ और अब उनके थर्ड टर्म में 3.0 तीसरे हैट्रिक, जो कभी जवाहरलाल नेहरू जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने थे, चला नहीं पाए थे, वो जवाहरलाल नेहरू जिन्होंने देश के टुकड़े किए थे, वो जवाहरलाल नेहरू जिन्होंने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी खेली थी, वो जवाहरलाल नेहरू जो मुसलमानों को बाबर और और औरंगजेब का फॉलोअर बनवाए थे, वो जवाहरलाल नेहरू जो मुसलमानों की नजरों में हिंदुओं को काफिर बनवाए थे, वो जवाहरलाल नेहरू जिनकी अपनी बेटी इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगवाया था, वो जवाहरलाल नेहरू जो देश को उस कांग्रेस पार्टी, वो कांग्रेस पार्टी तिरपन साल गरीबी से नहीं निकाल पाई। और ये वो है मोदी जी जो अपने थर्ड टर्म में इस देश को तीसरी बड़ी इकोनॉमी तक पहुंचाएंगे। और किसको नहीं पता है कि हमारा डिफेंस चौथे पोजीशन पर है, किसको नहीं पता है कि हमारा हमारा जो फॉरेन पॉलिसी है वो आज आकाश को छू रहा है, किसको नहीं पता है कि हमारे भारत देश में जो प्रोजेक्ट्स आ चुके हैं और जो आने वाले हैं उससे हमें तीसरी बड़ी इकोनॉमी बनने से कोई नहीं रोक सकता है।
हाँ।
और देखिए आप कि आईमैक कॉरिडोर पर जब काम होना स्टार्ट होगा तो हम इस विश्व के सबसे पावरफुल देश होंगे, इस विश्व के सबसे पावरफुल देश होंगे। हमारी नेबर कंट्री हमारे से बिल्कुल खुश है। मोदी जी के ओथ में हमारी नेबर कंट्री वहां पर मौजूद थी। अब आप श्रीलंका कह दे, आप मालदीव्स कह दे, आप नेपाल कह दे, आप बांग्लादेश कह दे, सब वहां पर मौजूद थे। और जितने लोगों ने, बिल गेट्स तक ने मोदी जी को कॉन्ग्रेचुलेट किया है, मोदी जी बहुत बहुत बधाई आपको कि आप तीसरी बार इस देश के प्रधानमंत्री बने हैं। And the most important thing Shoaib, कि देखिए ये बात पूरी दुनिया को पता थी, सिर्फ भारत को नहीं पूरी दुनिया को पता थी कि मोदी जी ही इस बार प्रधानमंत्री बनेंगे। सिर्फ विपक्षियों को अपने मुद्दे रखने का मौका और एक संविधान के द्वारा जो इलेक्शन होता है वो कराना बहुत जरूरी था। हालांकि मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात अभी बताने जा रही हूँ जो शायद सब हर कोई आपके साथ शेयर नहीं कर पाएगा। देखिए इलेक्शन से पहले, लोकसभा इलेक्शन से पहले और ड्यूरिंग इलेक्शन एक ही गाना विपक्षी दल और कांग्रेस गा रहा था कि ईवीएम से चोरी होगी, ईवीएम से चोरी होगी।
जी।
और जब रिजल्ट आया तो ईवीएम पर कोई बात विपक्षी दलों ने किया ही नहीं। अब मैं आपको बताऊंगी वो मुद्दा जो कभी कोई नहीं उठाता है कि आखिर विपक्षी दल या कांग्रेस खास करके बैलेट बॉक्स से वोटिंग कराने की क्यों जिद पकड़ करके रखता है।
ठीक है।
1989 में राजीव गांधी कैंडिडेट थे अमेठी के और उनके ऑपोजिट में खड़े हुए थे मोहनदास करमचंद गांधी जी के पोते राजमोहन गांधी जी। चुनाव लड़ रहे थे, पर राजीव गांधी जी के लीडरशिप में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने चुनाव के 97 बूथ कैप्चर किए थे।
और 97 बूथ को कैप्चर करके वहां पर बोगस वोटर्स करवा करके बूथ के दरवाजों को बंद करवा करके राजीव गांधी जी को जिताया गया था। न्यूयॉर्क टाइम्स ने उस जमाने में, उस जमाने में न्यूयॉर्क टाइम्स ने साफ लफ्जों में लिखा था कि ये, ये जो राजीव गांधी जी जीते हैं ये धोखा, धोखे से जीते हैं। और आज मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रही हूं कि समाजवादी पार्टी और बिहार की लालू प्रसाद की पार्टी और, और राहुल बाबा कांग्रेस, इन्होंने धोखा दे करके जीता है, क्योंकि खटाखट एक लाख रुपए पांच जून को महिलाओं के अकाउंट में जान भेजने की जिम्मेदारी राहुल बाबा ने उठाई थी। यहां तक कि अखिलेश यादव और तेजस्वी यादव ने यहां तक जनता को कह दिया था 2024 के लोकसभा इलेक्शन में कि गरीबी दूर होगी चटाचट, नौकरी मिलेगी फटाफट, सबके सबके बैंक अकाउंट में एक लाख रुपया जाएगा खटाखट। और अब देखिए कल की मैं घटना बता रही हूँ, क्योंकि कल तक तो मैं दिल्ली में थी, मैं कल की घटना बता रही हूँ कि आम आदमी पार्टी के और कांग्रेस के जितने भी नेता हैं सबकी गाड़ियों को मुसलमान बहनें मेरी रोक रही हैं कि भैया मेरा पैसा दो, हम तो तुमको वोट दे दिए, तुम सरकार नहीं बना पाए ये तुम्हारा प्रॉब्लम है, लेकिन मेरा पैसा तो दो। गाड़ियां रोकी जा रही हैं, गाड़ियां थपथपाई जा रही हैं और ये लोग मुंह चुरा रहे हैं।
ठीक है नाज़िया जी, इधर दो क्वेश्चन मैं करना चाहूंगा। एक तो जॉब्स के हवाले से जो आपने बोला नौकरी वगैरह के वादे किए गए, उसके ऊपर तो बहुत से सोशल मीडिया you, पे यूट्यूबर्स खास तौर पे और बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर्स ने इंडिया is jobless या इस तरीके से बहुत से ऐसी वीडियोस की, ऐसे मतलब बताया कि भाई बहुत बेरोजगारी है, इसके ऊपर बात करूंगा। लेकिन आपने बोला कि मुसलमान एक लाख रुपए के लिए या एक लाख रुपए के लिए वो गाड़ियों को रोक रहे हैं कांग्रेस की या आम आदमी पार्टी की, क्या ये एक लाख रुपए का वादा सिर्फ मुसलमान महिलाओं के लिए था, औरतों के लिए था या सभी के लिए था? ये मैं थोड़ा सा, क्योंकि मुझे इसका नहीं आइडिया, तो ये आप जरूर बताइएगा।
ये, ये वायदा, हाँ, अब मैं आपको बताती हूँ कि ये वायदा सबके लिए था, पूरी जनता के लिए था, क्योंकि जब एक नेता स्पीच देता है, एक मिनट, let me let me complete, जब जब जनता, जब कोई नेता स्पीच देता है तो वो पर्टिकुलरली किसी एक समुदाय के लिए नहीं देता है, वो सबके लिए देता है।
तो नाज़िया जी तो फिर तो अच्छा
लेकिन मा, मामला यहाँ पर आकर के अटक रहा है कि लाइनों में खड़ी सिर्फ मुसलमान महिलाएं हैं
ठीक है,
और गाड़ियों को पीटती पाटती और कोसती भी सिर्फ मुसलमान महिलाएं हैं, छज्जों पर खड़ी और कांग्रेस भवन में लाइन लगाती सिर्फ मुसलमान महिलाएं हैं, क्योंकि सनातनी बेटियां जो होती हैं वो उन्होंने देश को और संविधान को आगे रखा। क्योंकि पहले इतिहास में कांग्रेस के जितने भी झूठ हैं, जितनी भी जितनी भी दबंगई है और जितने भी उन्होंने भारत के विरोध में कार्य कार्य किया है, उसको नजर में रखते हुए किसी हिंदू बेटी ने वोट नहीं किया कांग्रेस को। ये लाइन लगाने वाली मुसलमान महिलाएं हैं।
ठीक है।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह सोहेब चौधरी और नाज़िया इलाही खान जी का ये पूरा डिस्कशन आपको काफ़ी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहाँ पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, बल्कि बात की मोदी जी की तीसरी टर्म के बारे में और खासकर भारतीय इकोनॉमी के बारे में। और हमने देखा नाज़िया इलाही खान जी ने ना सिर्फ कांग्रेस को टारगेट किया बल्कि राहुल बाबा को भी आड़े हाथों लिया, जिन्होंने हर महीने पचासी सौ रुपये देने का वादा किया था, यानी कि साल के एक लाख रुपए। अब जगह जगह हम देख रहे हैं कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की गाड़ियों को रोक के मुस्लिम महिलाएं उनसे पैसे मांग रही है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।